प्रतिबंद को लेकर अमेरिकी चतावनी के बीच भारत और रूस के पीज S-400 मिसाइल डिफेंस डील पर लगी मुहर स्री नगर ओल्ड सिटी में पंचाय चुनाव से पहले बंदुग्धारियों ने दो को मारी कोली राहूल गांधी बोले 2019 चुनाव से पहले बस्बा आ सकती है साथ अब खबरे विस्तार से अमेरिकी तरफ से प्रतिबंद की चतावनी के बावजुद भारत और उसके पुराने मित्र रूस ने S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम करार पर दस्थकत कर दिया है इसके साथ ही रूस और भारत के बीच अंतरक्ष के सहयोग को लेकर भी समझोते पर दस्थकत किये गए है प्रधान मंतरी नरेजरमोदी और रूस के राष्टपती व्लादी मीर पुतीन के बीच दिल्ली के हैदरबाद हाउस में आज हुई दूपक्षय वारताप के दौरान इस दील पर मुहर लगाई गई और इस दौरान दोनों नेताओं के पीश दूपक्षय सहयोग और रननितिक मुद्धो सही अन्य ज्वलन सेल मुद्धो पर चर्चा हुई कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी ने आज कहा कि मध्यप्रदेश के अगामी विधान सबाचुनाओं में उनकी पार्टी के साथ गंदबंधन नहीं करने के बसपा प्रमुख मायावती के फैसले का कॉंग्रेस की संभवनाओं पर असर नहीं होगा उन्होंने यह भी कहा कि 2019 के लोग सबाचुनाओं में बसबाच साथ आ सकती है मायावती ने कुछ दिनों पहले ही कहा था कि वा मध्यप्रदेश और राजिस्थान के विधान सबाचुनाओं में कॉंग्रेस के साथ गंदबंधन नहीं करेगी उनके फैसले को भाचपा के खिलाफ विपक्च के महागटबंधन बनाने के प्रयासों के लिए बड़ा जटका माना जा रहा है इंधन की बढ़ती कीमतों से परसान आम जनता गुरुवार को डीजल पैट्रोल पर पांच रुपए तक की रहत मिली केंद्र की और से पैट्रोल डीजल ढाई रुपए सस्ता करने के एलान के बाद भाजपा सासित कई राज्यों में भी दाम में ढाई रुपए तक की कटोंती का एलान कर दिया गया है वित मंत्री अरुन जेटली ने एलान किया कि केंदर ने पेट्रोल डीजल पर डेल रुपए उत्पादन सुल्क कम करने का फैसला लिया है वही तेल कंपनिया ने भी एक रुपए प्रती लिटर दाम घटाई इससे उभुकताओं को प्रती लिटर दो रुपए पचास पैसे रुपए की राहत मिली अरुन जेटली ने राज जिस सरकारों से भी दाम घटाने की अपील की है यूपी उत्राखंट हर्याना जारखंट और 36 गर समित कई राजियों में इंधन की कीमत में अपनी ओर से दो रुपए पचास पैसे की कटोती का ऐलान किया है यूपी के बागपत में आज सुबा वायू सेना का एक विमान क्रेश हो गया विमान में दो पाइलट सवाट थे हाला कि दोनों पाइलट सुरक्षित है क्रेश होने से पहले ही दोनों पाइलट ने पैरसूट खोल लिया था वायू सेना का या विमान गज्याबाद के हिंडट एयर बेट से उरान भरी थी लेकिन बागपत के पास बहुचते ही विमान में कुछ टेकनिकल दिक्कत आ गई और विमान क्रेश हो गया विमान बागपत के रंचाड गाओ के एक खेट में जाकर क्रेश हुआ बताया जा रहा है कि प्लेट एयर फोर्ट स्टे की सैयारी में जुटा था हादसे के बाद वायू सेना ने जाच का आदेश दे दिया है जबु कस्मीर के श्रीनगर में आज आतंकियों की गोलीबारी में एक राजनीतिक पार्टी के दो कार्यकर्टाओं की मौत हो गई है जिन कार्यकर्टाओं की मौत हुई उनकी पैचर नाजिर अहमद और मुस्ताक अहमद के रूप में हुई है एक वरिष्ट पुलिस अधिकारी ने बताया कि दोनों कार्यकरता नैशनल कॉन्फरेंस पार्टी से चुड़े हुए थे हाला कि पार्टी ने अभी तक इस बारे में कोई पुस्टी नहीं की है इस गोली बारे में तीन लोग भी खायल हो गया खबर को समाप्त करने से पहले देखेंगे हेडलाइन्स प्रतिबंद को लेकर अमेरिकी चतावनी के बीच भारत और रूस के पीज S-400 मिसाइल डिफेंस डील पर लगी मुहर स्री नगर ओल्ड सिटी में पंचाय चुनाओ से पहले बंदुगधारियों ने दो कोमारी गोली राहुल गांदी बोले 2019 चुनाओ से पहले बसपा आ सकती है सांथ समाचार को यहीं समाप्त करते हैं नमस्का करते हैं यहीं समाप्त करते हैं यहीं समाप्त करते हैं